नमस्कार बच्चों, आज हम लोग R S Agarwal सॉल्व करने वाले हैं class 11th का। और आज हम लोग चैप्टर 5 सॉल्व करेंगे। complex number है चैप्टर हमारा और एक्सरसाइज हमारा 5 ए है। Question number 1 to 15, 15 question हैं इस एक्सरसाइज में, बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन हैं। सारा का सारा आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है बच्चों, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो देखो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, इवेल्यूट आयोटा का पावर 19। चलो तो एक चीज़ यहाँ पर सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं क्या होता है। आ, हम लोगों को एक बात का ध्यान देना है भाई कि आयोटा का पावर जो m होता है, आयोटा का पावर जो m होता है वो आयोटा का पावर r के बराबर होता है। और जहाँ जो है वेयर r, r क्या है, जब m को हम लोग 4 से डिवाइड करते हैं, ठीक है, m को जो हम लोग 4 से डिवाइड करते हैं, जो रिमाइंडर बचता है वही होता है r हमारा। Where r is the remainder, is the remainder when m is divided by, m is divided by 4। ठीक है, तो ये होता है तुम्हारा i to the power m equals to i to the power r। मतलब हमेशा m को 4 से डिवाइड करना है, जो रिमाइंडर बचेगा वही i का पावर r हो जाएगा। और दूसरा जो इंपॉर्टेंट बात हम लोगों को पता है वो क्या है कि हमको पता है आयोटा तो रूट अंडर माइनस वन के बराबर होता है, तो ये तो लिखना नहीं है, तो आयोटा को तो हम लोग आयोटा ही लिख लेते हैं। आयोटा का जो स्क्वायर होता है वो माइनस वन होता है, आयोटा का जो क्यूब होता है वो माइनस आयोटा होता है, और आयोटा का जो पावर 4 होता है वो 1 होता है। और इसी चार में से, क्योंकि आप 4 से डिवाइड करोगे तो आपको क्या होगा, या तो रिमाइंडर 0 मिलेगा, या तो 1 मिलेगा, या तो 2 मिलेगा, या तो 3 मिलेगा, या तो 4 तो मिलेगा नहीं, है ना। तो, तो जब भी 4 का मल्टीपल होगा वो 1 आ जाएगा, जब भी रिमाइंडर 3 बच गया तो माइनस आयोटा हो जाएगा, रिमाइंडर 2 बच गया तो माइनस वन हो जाएगा, रिमाइंडर 1 बचा तो आयोटा का आयोटा रह जाएगा। तो ये याद रखना है इतना सा बात। ये आयोटा का वैल्यू तो आयोटा ही हो गया, आयोटा स्क्वायर माइनस वन हो गया, आयोटा क्यूब माइनस आयोटा हो गया, आयोटा 4 1 हो गया। इस यही बेसिक सबसे यही आयोटा है तुम्हारा, इमेजिनरी, इमेजिनरी नंबर होता है, और यही हमारा बेसिक से यहीं से हमारा काम होता है। तो चलो पहला हमारा Solution करते हैं। तो Solution क्या है तुम्हारा, आयोटा का पावर 19। तो अभी इस पर ना 19 को 4 से डिवाइड करो तो 4 से चार चौके सोलह, चार बार में 16 आता है, फोर फोर जा सिक्सटीन आता है, तो रिमाइंडर कितना बच गया, 3 बच गया, तो आयोटा का पावर 3। और आयोटा का पावर 3 अपने को पता है क्या होता है, माइनस आयोटा, इसकी वैल्यू कितनी हो गई, माइनस आयोटा। इसी का दूसरा देखो, दूसरा क्या है हमारा Solution, आयोटा का पावर 62, तो ये 62 है हमारा, तो 62, तो 4 से डिवाइड करो, 4 वन जा 4, क्या बचा, छः में चार चला गया, तीन दो बचा, दो दो बाईस है ना, तो छः में अगर चार से डिवाइड करो तो दो बाईस आ रहा है, फोर फाइव जा ट्वेंटी, पांच बार में बीस आ जाएगा, दो बच जाएगा, तो यहाँ पर आयोटा का स्क्वायर आ गया, नहीं है ना। फोर से डिवाइड करने पर रिमाइंडर कितना बचा, दो, शेषफल कितना बचा, दो, तो आयोटा का स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन होता है। आयोटा का स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन होता है, याद रखना आयोटा का स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन होता है। तुम्हारा माइनस वन आंसर हो गया, ठीक है। अभी थर्ड आ जाओ, थर्ड क्या है तुम्हारा Solution, आयोटा का पावर थ्री सेवेंटी थ्री, तो अगर आप जो है डायरेक्ट दे सकते हो डिवाइड तो बहुत अच्छा, नहीं तो तुम साइड में कर भी सकते हो। यहाँ से देख लो 373 है, इसको ना फोर से डिवाइड ऐसे भी कर सकते हो, तो फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, नौ चौके छत्तीस, एक तेरह बचा, और तीन बार में फिर देखो तो कितना आ रहा है बारह, तो रिमाइंडर कितना बचा वन, इसका मतलब ये आयोटा का पावर वन आया और आयोटा का पावर वन क्या हो जाएगा, आयोटा ही हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो अगर आप डायरेक्ट डिवाइड कर सकते हो तो डायरेक्ट डिवाइड करके रिमाइंडर निकाल लो, अदरवाइज ऐसे आप अलग से डिवाइड भी कर सकते हो। आई होप आपको समझ में आई होगी। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है तुम्हारा, माइनस वन का power one nine two, actually minus root under minus one को हमको पता है ना कि रूट अंडर माइनस वन जो होता है ना, रूट अंडर माइनस वन जो है वो आयोटा ही है, रूट अंडर माइनस वन क्या है, आयोटा ही है। तो यहाँ से अगर हम लोग सॉल्व करते हैं इसको, यहाँ से हम लोग सॉल्व करते हैं तो Solution नंबर वन का Solution नंबर वन क्या है तुम्हारा, रूट अंडर माइनस वन, इसका पावर क्या है तुम्हारा वन नाइन टू है। एक्चुअली ये आयोटा का पावर ही है हमारा वन नाइन टू, ठीक है। अब वन नाइन टू को फोर से डिवाइड कर लो, तो वन नाइन टू को फोर से डिवाइड करते हैं हम लोग फोर से, तो फोर फोर जा सिक्सटीन, क्या आया थ्री टू थर्टी टू, और आठ चौके बत्तीस, एट फोर जा थर्टी टू, तो यहाँ पर तो कुछ बचा ही नहीं, तो रिमाइंडर जीरो हो गया। तो यहाँ पर आयोटा का पावर जीरो और जीरो का मतलब हो गया वन, आयोटा का पावर जीरो का मतलब क्या हो गया वन। इसी का टू नंबर पर आ जाओ, तो टू क्या है तुम्हारा, रूट अंडर माइनस वन का पावर नाइन्टी थ्री, और इसका मतलब हो गया आयोटा का पावर नाइन्टी थ्री। आप नाइन्टी थ्री को जो है फोर से डिवाइड कर लो चार से, तो चार दूनी आठ, दो बार में आठ आ रहा है, माइनस एक तीन तेरह, तीन बार में करो बारह आ रहा है, ठीक है। तो क्या हुआ एक बचा, क्या बचा एक, इसका मतलब आयोटा का पावर एक बच रहा है, और आयोटा का पावर एक क्या होता है, आयोटा होता है। आयोटा का पावर एक क्या होता है, आयोटा होता है, ठीक है भाई। चलो थर्ड पर आते हैं, थर्ड पर आते हैं, आयोटा का पावर एक आयोटा हो गया। थर्ड क्या है हमारा, रूट अंडर माइनस वन का थर्टी, रूट अंडर माइनस वन का क्या हमारा थर्टी, तो आयोटा का पावर थर्टी हो गया। अब इसको जो है ना डिवाइड कर दो थर्टी को, थर्टी को डिवाइड कर दो क्या चीज़ से, फोर से, तो सेवन फोर या ट्वेंटी एट, तो एलसीएम कितना है यहाँ पे माइनस का क्या बचा, टू बचा। इसका मतलब आयोटा का पावर टू, आयोटा का पावर टू क्या हो गया, माइनस वन हो गया। आयोटा का पावर टू क्या हो गया, माइनस वन हो गया। तो हमारे पास जो आंसर आया वो क्या आया, minus root under minus one का वन नाइन्टी टू वन है, minus root under root under minus one का नाइन्टी थ्री आयोटा आ गया, और रूट अंडर माइनस वन का थर्टी क्या आ गया, माइनस वन आ गया। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आयोटा का पावर माइनस फिफ्टी, ये निगेटिव है ना, निगेटिव पावर आ गया तुम्हारा। तो चलो इसको सॉल्व करते हैं। Solution तो वन देखो क्या है तुम्हारा, आयोटा का पावर माइनस फिफ्टी, तो इसको क्या लिख सकते हैं हम लोग, वन बाय आयोटा का पावर फिफ्टी। अब फिफ्टी आ रहा है, वन बाय आयोटा का पावर फिफ्टी को फोर से डिवाइड कर लो, फिफ्टी को फोर से डिवाइड करो, एक बार में जा रहा है चार माइनस वन जीरो टेन, दो बार में करो एट आ रहा है, कितना बचा दो, तो क्या आ जाएगा रिमाइंडर दो बचा, तो आयोटा का पावर दो आ गया। तो वन बटे आयोटा का पावर दो क्या होता है, माइनस वन, और क्या हो गया one by minus one minus one answer हो गया। चलो इसी का देखो सेकंड नंबर, सेकंड नंबर देखो आयोटा का पावर क्या माइनस नाइन, यहाँ से आयोटा का पावर नाइन आ गया, चार दूनी आठ, रिमाइंडर क्या बचा वन बचा, आयोटा का पावर वन, तो वन बाय आयोटा आ रहा है। इसको ऊपर नीचे रेशनलाइज की तरह आयोटा से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, तो ऊपर आयोटा आ गया, नीचे आयोटा स्क्वायर आ गया, और हमको ऊपर आयोटा है और आयोटा स्क्वायर का वैल्यू क्या होता है माइनस वन होता है, तो यहाँ से क्या हो गया प्लस, ऊपर प्लस नीचे minus, plus minus minus iota, तो ये हो गया माइनस आयोटा। थर्ड आते हैं हम लोग, थर्ड देखो क्या है हमारे पास, आयोटा का power minus one three one, तो ये हो गया वन बाई आयोटा का पावर वन थ्री वन, ठीक है। तो one by one three one को डिवाइड करके देख लो क्या आ रहा है तुम्हारा वन थ्री वन, और डिवाइड करो फोर से, फोर थ्री जा ट्वेल्व आ रहा है, minus one one eleven, four two जा एट आ रहा है, माइनस करोगे तो थ्री बचा, तो आयोटा का पावर क्या आ गया थ्री। तो बेटा यहाँ पर भी आयोटा बाय आयोटा कर लो तो क्या हो जाएगा, ऊपर आयोटा नीचे आ जाएगा आयोटा का फोर, और हमको आयोटा का फोर पता है वन होता है, आयोटा बाय वन, तो ये हो गया हमारा आयोटा, ठीक है। तो यही हमारा आंसर हो गया, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है तुम्हारा, आयोटा का पावर 41 प्लस आयोटा का पावर 71, तो इसको भी सॉल्व करते हैं। Solution देखो पहला क्या है तुम्हारे पास, आयोटा का पावर 41 प्लस वन बाय आयोटा का पावर 71, तो बहुत सिंपल सा करना है, क्या करना है अभी इसको देख लो यहाँ से, आयोटा का पावर 41 तो फोर से डिवाइड करो, तो फोर से डिवाइड करो तो फोर वन जा फोर और फिर जीरो, रिमाइंडर वन बच गया ना, इकतालीस में चार से भागा देने पे रिमाइंडर शेषफल एक बच रहा है, तो आयोटा का पावर वन आ रहा है। और one by seventy one, seventy one को डिवाइड करो फोर से, सेवेंटी वन को फोर से डिवाइड करो, फोर वन जा फोर, क्या बचा, माइनस करने पे थर्टी वन, फोर सेवन जा थर्टी टू ट्वेंटी एट, ये क्या बचा, माइनस थ्री बचा। इसका मतलब आयोटा का पावर थ्री बचा। तो यहाँ पर हम लोग आयोटा आयोटा मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो यहाँ पर आयोटा का पावर वन तो आयोटा हो गया, अब प्लस ऊपर आयोटा और नीचे आयोटा का पावर फोर आ गया है ना, थ्री वन फोर, और आयोटा का पावर फोर क्या होता है वन, तो आयोटा और प्लस आयोटा बटे वन, आयोटा का पावर फोर वन आया, तो iota plus iota equal to answer आ गया हमारा टू आयोटा। ठीक है बच्चों, टू आयोटा। चलो सेकंड का बात करते हैं हम लोग। तो देखो सेकंड क्या है हमारे पास, आयोटा का पावर फिफ्टी थ्री है और plus one by one by iota का पावर फिफ्टी थ्री है। ठीक है बच्चों, वन बाई आयोटा का पावर क्या है तुम्हारा फिफ्टी थ्री है। तो अभी चलो फिफ्टी थ्री को डिवाइड कर लो, ठीक है, फिफ्टी थ्री को डिवाइड कर लो, देखो क्या आ रहा है हमारा, तो हो जाएगा आयोटा का पावर फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री को अगर फोर से डिवाइड करो तो वन बार में फोर आ रहा है, माइनस करो वन थर्टीन, फोर थ्री जा ट्वेल्व, कितना आ गया हमारा ट्वेल्व, और माइनस करो वन तो रिमाइंडर कितना आया वन। तो आयोटा का पावर वन अब प्लस यहाँ भी फिफ्टी थ्री है तो वन बाय आयोटा का पावर वन, ठीक है, तो ये हो गया आयोटा अब प्लस वन बाय आयोटा है, ऊपर नीचे आयोटा से मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो जाएगा यहाँ से आयोटा आयोटा और प्लस ऊपर आयोटा नीचे आयोटा स्क्वायर, तो यहाँ से हो गया आयोटा और plus iota by minus one. ठीक है बच्चों, तो यहाँ से हो रहा है आयोटा अब प्लस माइनस माइनस आयोटा और ये दोनों माइनस होके क्या हो जाएगा जीरो, तो अपना आंसर हो गया यहाँ पर जीरो। ठीक है बच्चों, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, ये प्रूफ करना है। Solution देखो एल एच एस क्या है हमारे पास, हमारा जो एल एच एस है one plus iota square iota four plus iota six. ठीक है, तो वन तो वन हो गया, आयोटा स्क्वायर माइनस वन हो गया, आयोटा फोर वन हो गया, और आयोटा का पावर सिक्स क्या होगा, छः को चार से डिवाइड करो तो रिमाइंडर दो बच रहा है ना, फोर वन जा फोर, फोर टू सिक्स, तो रिमाइंडर दो बच गया। तो जो भी रिमाइंडर बचे, शेषफल बचे, ऊपर डाल देना है। तो वन वन तो यहाँ से ये कैंसिल हो गया, ये बचा वन, और आयोटा स्क्वायर भी होता है माइनस वन, तो वन वन ये भी कट के जीरो हो गया, और ये हमारा आर एच एस हो गया। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर, बहुत ही आसान फाइव नंबर क्वेश्चन था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखो यहाँ पर एल एच एस क्या है हमारे पास, एल एच एस हमारे पास है, Solution ले लो आप, यहाँ पर लिख लो एल एच एस है सिक्स आयोटा का पावर फिफ्टी प्लस फाइव आयोटा का power thirty three minus टू आयोटा का पावर फिफ्टीन और प्लस सिक्स आयोटा का पावर फोर्टी एट ऐसा है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, सिक्स रहने देते हैं, आयोटा का पावर फिफ्टी, फिफ्टी को फोर से डिवाइड करो, फिफ्टी को फोर से डिवाइड करो, तो फिफ्टी को अगर हम लोग फोर से डिवाइड करते हैं तो फोर वन जा फोर, माइनस करो वन जीरो आ रहा है टेन, फोर टू जा एट, रिमाइंडर आ गया टू, तो ये आयोटा स्क्वायर हो गया, प्लस फाइव। अब थर्टी थ्री को फोर से डिवाइड करो तो एट, एट फोर जा थर्टी टू होता है, तो एट बार में थर्टी टू आ जाता है, थर्टी थ्री है तो वन बच गया, minus two fifteen, four three जा ट्वेल्व होता है, फोर का टेबल थ्री बार में ट्वेल्व थ्री बच जाता है, इसका रिमाइंडर थ्री बच जाएगा, और सिक्स आयोटा फोर्टी एट, फोर्टी एट तो फोर के टेबल में फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, तो ये तो इसका टेबल में आया तो रिमाइंडर जीरो बच गया, तो सिक्स, और यहाँ से क्या हुआ आयोटा स्क्वायर माइनस वन, अब प्लस फाइव आयोटा, और यहाँ से क्या हो रहा है माइनस आयोटा क्यूब क्या होता है माइनस आयोटा, तो टू इंटू माइनस आयोटा और प्लस सिक्स इंटू वन है ना। तो क्या आ रहा है यहाँ पर minus six plus five iota minus minus plus two iota plus six, तो सिक्स और माइनस सिक्स कैंसिल हो गया, फाइव आयोटा टू आयोटा कितना आ रहा है सेवन आयोटा, और यही हमारा क्या है आर एच एस है, यही हमारा क्या है आर एच एस सिक्स, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सेवन नंबर क्वेश्चन देखो क्या है तुम्हारा, प्रूफ करना है अपने को, one by iota minus one by iota square plus one by iota cube minus one by iota four. तो एल एच एस देखो क्या है हमारे पास, एल एच एस है one by iota minus one by iota square plus one by iota cube minus one by iota four. तो बहुत सिंपल है, वन बाय आयोटा इसको ऊपर नीचे आयोटा से मल्टीप्लाई करो, minus one by iota square का तो वैल्यू माइनस वन होता है तो यहाँ पे ले लिए, plus one by iota cube ऊपर नीचे आयोटा से मल्टीप्लाई कर दो, और minus one by iota four तो आयोटा फोर तो वन होता है। तो यहाँ से देखो क्या हो गया, ऊपर आयोटा नीचे आयोटा स्क्वायर, माइनस माइनस आ गया प्लस वन, और यहाँ पर प्लस आयोटा नीचे आयोटा का फोर और माइनस वन। तो यहाँ से देखो हो रहा है iota by minus one plus one plus iota नीचे आयोटा का फोर तो वन आया माइनस वन, और इस तरह से देखो क्या आ रहा है हमारा minus iota plus one plus iota minus one, तो minus one plus one cancel, iota iota cancel हो गया जीरो, और यही हमारा क्या है आर एच एस, ये हमारा क्या है आर एच एस, सेवेंथ में आर एच एस ये आ गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, प्रूफ करना ये रियल नंबर है, तो सिंपल इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये रियल नंबर है, तो मतलब इसको सॉल्व करने के बाद कोई नंबर अपने को मिलेगा। तो वन प्लस आयोटा का टेन प्लस आयोटा का ट्वेंटी प्लस आयोटा का थर्टी, तो वन प्लस आयोटा का टेन, फोर का टेबल में फोर टू जा एट, आयोटा का टू बच गया, ट्वेंटी, फोर के टेबल में फोर फाइव जा ट्वेंटी तो जीरो बच गया, थर्टी, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, टू बच गया तो यहाँ पर टू आ गया। तो ये क्या आ गया तुम्हारा one minus iota plus H minus one, iota square क्या होता है minus one, iota square minus one, iota का पावर जीरो वन आया, आयोटा स्क्वायर माइनस वन, तो यहाँ से तो सारा ही कैंसिल होके सब कट के क्या बचा zero, is a real number, is a zero क्या है तुम्हारा एक रियल नंबर है, is a real number proved, ये प्रूफ हो गया, ये क्या हो गया हमारा प्रूफ हो गया। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में प्रूफ करना है, तो देखो क्या है हमारा Solution, एल एच एस जो हमारा है वो है आयोटा का power twenty one minus one by iota और इसका पावर है फोर्टी सिक्स और यहाँ से पावर टू है, है ना। तो पहले तो अंदर ब्रैकेट के अंदर जो भी है उसको हम लोग ना डील कर लेते हैं, उसको सॉल्व करके फिर आगे देखेंगे। तो आयोटा का पावर ट्वेंटी वन, फोर से डिवाइड करो तो फोर फाइव जा ट्वेंटी, रिमाइंडर वन बचा है ना, शेषफल एक बचा, तो आयोटा का पावर एक बचा, तो एक लिखो ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता है। वन बाई आयोटा का पावर ये फोर्टी सिक्स है, ठीक है, ये स्क्वायर है, तो ये क्या हो गया तुम्हारा iota minus one by forty six, चार फोर वन जा फोर, यहाँ पे छः बचा, फोर वन जा फोर दो बचा, ये आयोटा स्क्वायर हो गया, इसका होल स्क्वायर आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पर देखो क्या हो गया, आयोटा माइनस आयोटा स्क्वायर क्या होता है माइनस वन, तो वन बाय माइनस वन का होल स्क्वायर, तो एक्चुअली में ये हुआ iota minus minus plus one का होल स्क्वायर, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर हुआ आयोटा स्क्वायर प्लस वन का square minus plus two into iota into one, तो यहाँ से iota square minus one plus one plus two iota, तो यहाँ से plus one minus one cancel हो गया, क्या बचा टू आयोटा, और यही हमारा क्या है राइट हैंड साइड है। ठीक है बच्चों, ये था क्वेश्चन नंबर नाइन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन। चलो इसको मैं भी अपने को प्रूफ करना है, तो Solution देखो एल एच एस क्या है हमारे पास, आयोटा का power eighteen plus one by iota का पावर ट्वेंटी फाइव और ये रहा थ्री। तो यहाँ से क्या हो रहा है, आयोटा का पावर एटीन, तो फोर से डिवाइड करो तो फोर फोर या सिक्सटीन, टू बच रहा है, तो आयोटा का पावर टू हो गया ये। अब प्लस वन बाय आयोटा का पावर ट्वेंटी फाइव है और ये रहा थ्री, तो आयोटा का पावर टू क्या हो गया minus one plus one by iota पच्चीस है, फोर से डिवाइड करो, फोर सिक्स या ट्वेंटी फोर, वन बच रहा है, तो आयोटा का पावर वन तो आयोटा हो गया और ये हो गया थ्री।
ठीक है। और यहाँ देखो क्या हो रहा है तुम्हारा, minus one plus one by iota और आयोटा बाय आयोटा, ठीक है। तो यहाँ पर कर लेते हैं हम लोग क्यूब, तो ये हो गया minus one plus iota by iota square, और आयोटा स्क्वायर का वैल्यू क्या होता है, माइनस वन होता है। तो यहाँ से हो गया माइनस वन माइनस ये plus iota by minus one का स्क्वायर, तो यहाँ से आ गया हमारा माइनस वन माइनस आयोटा का, सॉरी क्यूब है ना, स्क्वायर नहीं है, क्यूब है, ये हो गया क्यूब। अच्छा अब देखो यहाँ से ध्यान से, ए माइनस बी का होल क्यूब, इसका माइनस वन कॉमन निकाल लेते हैं, तो ये क्या बचेगा, माइनस वन का क्यूब, और ये बचा वन प्लस आयोटा का क्यूब। तो माइनस वन का क्यूब तो क्या होता है, माइनस हो जाता है, और वन ए प्लस बी का क्यूब तो A cube plus B cube और प्लस थ्री ए प्लस बी, ऐसा थ्री ए प्लस बी है ना, थ्री ए प्लस बी आप ऐसा कर सकते हो, या फिर थ्री ए स्क्वायर बी कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square, ऐसा हो जाता है। तो यहाँ से क्या हो रहा है, माइनस वन का cube one, iota cube minus iota और प्लस थ्री आयोटा, और यहाँ क्या है हमारा plus iota square minus one होता है ना, तो माइनस थ्री, ऐसा चल रहा है। तो देखो यहाँ से क्या आ गया हमारा, यहाँ से आ गया हमारा माइनस थ्री आयोटा वन और minus three, one minus three कितना आ गया माइनस टू, और minus iota plus three iota minus two iota, ठीक है। तो माइनस टू कॉमन ले लो, माइनस और माइनस टू कॉमन ले लिए, वन प्लस आयोटा बचा, और फाइनली हमारा हो गया टू वन प्लस आयोटा, ठीक है बच्चों। और यही देखो हमको प्रूव भी करना है, टू वन माइनस आयोटा है भाई हमारा, तो प्लस आना चाहिए था। क्वेश्चन ठीक है हमारा, आयोटा का पावर एटीन, वन बाई twenty five three, तो ट्वेंटी फाइव सिक्स फोर जो ट्वेंटी फोर एक बच रहा है हमारा, ठीक है। आयोटा आयोटा स्क्वायर प्लस है तो आयोटा स्क्वायर माइनस आया, माइनस तो ठीक है, ठीक है सर, प्लस तो प्लस आना था अपना, माइनस आ रहा है, ओ sorry plus two, plus two iota है ना, प्लस टू आयोटा। तो यहाँ से जब माइनस कॉमन लेंगे तो यहाँ माइनस बचेगा, यहाँ भी क्या बचेगा, माइनस बचेगा, और ये हमारा आर एच एस हो गया, ठीक है बच्चों, प्रूफ। यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी, हम हम माइनस टू आयोटा दे दी थी, प्लस टू आयोटा होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। ये था हमारा question number ten. Question number eleven ये है, दिया हुआ एन का वैल्यू निकालना है, बोल रहा है एन नेचुरल नंबर है। Solution हमारे पास क्या है, हमारे पास जो है वो है हमारा वन माइनस आयोटा का पावर एन और one minus one by iota का पावर एन। तो सबसे पहले तो देखो दोनों पर, और ये किसके बराबर है, two to the power n के बराबर है। तो अभी देखो दोनों का पावर एन है, तो हम लोग यहाँ पर ऐसा करते हैं वन माइनस आयोटा और ये वन और one minus iota into iota by iota ले लेते हैं और इस पूरे का पावर एन और ये टू का पावर एन कर देते हैं ना, क्योंकि दोनों का पावर एन है तो एन दे दिया, और साथ में वन बाय आयोटा था तो one by iota into iota by iota हम लोगों ने कर लिया यहाँ पे। तो यहाँ से क्या आ रहा है हमारा वन माइनस आयोटा और वन माइनस आयोटा बटे आयोटा स्क्वायर, ये power n equal to two to the power n चल रहा है। तो अभी देखो थोड़ा ध्यान से यहाँ पर वन माइनस आयोटा और वन माइनस आयोटा बटे ये देखो क्या आयोटा स्क्वायर माइनस वन होता है, तो ये माइनस वन हो गया और n equal to two to the power n. तो और यहाँ से देख लो अब क्या है हमारा one minus iota, one minus iota और वन प्लस आयोटा का power n equal to two to the power n. ये यहाँ से क्या हो गया हमारा a plus b a minus b, one का स्क्वायर माइनस आयोटा का स्क्वायर का power n equal to two to the power n, और यहाँ पे वन का स्क्वायर तो वन हुआ, आयोटा स्क्वायर होता है माइनस वन, तो माइनस माइनस वन का n equal to two to the power n. ठीक है, तो अब देख लो जरा सा क्या हो रहा है यहाँ से, तो one one two to the power n equal to two to the power n, यही अपने को क्या करना, शायद प्रूफ करना था ना, प्रूफ करना था। ठीक है, तो दोनों तरफ हमारा बराबर हो गया। या फिर आप एल एच एस भी ले सकते थे यहाँ पर, इसको नहीं अगर लिखते, इसको नहीं लिखते, है ना, यहाँ प्रूफ करना था, तो आप चाहो तो आप एल एच एस ले सकते हो यहाँ पर, L H S equal to लेके यहाँ से चलो, और ये वाला चीज़ इधर से तब मत लिखो, ठीक है, तब ये सब नहीं लिखना है अपने को, और यहाँ पे इम्प्लाइज नहीं इक्वल देना है तब, ठीक है। और दोनों साथ में लेके भी चले तो कोई दिक्कत नहीं है हमारा, कोई दिक्कत नहीं है। हमको लगा इसको सॉल्व करना है बट इसको प्रूफ करना था, ठीक है, तो ये सबको छोड़ दे रहे हैं हम लोग। देखो यहाँ से एल एच एस से चले थे और फाइनली जो हमारा है ये आर एच एस आ गया है और equal to R H S, ये हमारा प्रूफ हो गया। ठीक है बच्चों, ये हमारा प्रूफ हो गया। ठीक है, ये अपने को प्रूफ करना था, एल एच एस लेके चले, आर एच एस तक यहाँ पर आ गया, ठीक है, यहाँ से। ठीक है बच्चों, तो ये था क्वेश्चन नंबर इलेवन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। देखो यहाँ पर क्या रहा है Solution, एल एच एस देखो हमारे पास क्या है, एल एच एस है root under minus sixteen plus three root under minus twenty five minus twenty five plus माइनस थर्टी सिक्स और minus root under minus six two five. अच्छा देखो यहाँ पर सिक्सटीन का क्या आ गया, बाहर आएगा तो फोर आ जाएगा रूट के अंदर minus one, three, twenty five का क्या आ गया, फाइव आ गया रूट के अंदर minus one, plus thirty six का सिक्स आ गया root under minus one, two twenty five का ट्वेंटी फाइव आ गया रूट अंडर माइनस वन। तो अब देखो यहाँ से क्या हो रहा है, फोर आयोटा प्लस फाइव थ्री जा फिफ्टीन आयोटा, ठीक है, और प्लस सिक्स आयोटा और माइनस ट्वेंटी फाइव आयोटा। तो यहाँ पर देख लो, तो पंद्रह चार उन्नीस और छः पच्चीस, तो पच्चीस आयोटा माइनस पच्चीस आयोटा कट के हो गया जीरो, और ये हो गया हमारा आर एच एस। ठीक है बच्चों, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। देखो एक से इसको सबको बोल रहा है वन, तो देखो ध्यान से क्या हो रहा है, Solution थर्टीन में देखो एल एच एस क्या है हमारे पास, एल एच एस हमारे पास है वन प्लस आयोटा का टू प्लस आयोटा का फोर प्लस आयोटा का सिक्स प्लस आयोटा का एट प्लस चलते चलते आयोटा का ट्वेंटी। अब देखो यहाँ पर क्या हो गया, वन प्लस आयोटा का टू कितना होगा माइनस वन, आयोटा का फोर क्या होगा वन, आयोटा का सिक्स दो ना बचेगा रिमाइंडर, तो फिर से माइनस वन, आयोटा का एट जीरो रिमाइंडर बच रहा है तो वन, और प्लस इसी तरह चलते जाएगा, और लास्ट वाला क्या होगा आयोटा का पावर ट्वेंटी, आयोटा का पावर ट्वेंटी, तो ये तो वन आ जाएगा। ठीक है बच्चों, ये टोटल कितने टर्म्स होंगे, दो चार छः आठ, ये तो हो जाएगा तुम्हारा वन छोड़ के। देखो हर एक यहाँ वन छोड़ दो तो दो चार छः आठ, फिर दस बारह, बारह आएगा, चौदह सोलह और फिर अठारह बीस, तो सबका जोड़ीदार बन रहा है। तो यहाँ से ये इसको काट देगा, ये इसको काट देगा, उसी तरह से चाहो तो पूरा ही आप लिख लो, और इसके पहले जो ये आएगा माइनस वन ये इसको काट देगा, सब कट जाएगा। तो चाहो तो आप पूरा ना इसको जो है ना पूरा लिख सकते हो, ऐसा करते हैं लिख ही देते हैं इसको हम लोग। ठीक है, तो देखो कितना आ रहा है, ये वन आ रहा है, ये वन आ रहा है, और plus iota square minus one, iota four क्या आ जाएगा one, iota six minus one, iota eight क्या आ जाएगा वन, आयोटा टेन क्या आएगा माइनस वन, आयोटा ट्वेल्व क्या आएगा वन, आयोटा फोर्टीन क्या आएगा माइनस वन, आयोटा सिक्सटीन क्या आएगा वन, आयोटा एटीन माइनस वन और आयोटा ट्वेंटी वन आ जाएगा। तो अब इस वन को छोड़ दो, या यहाँ से ये वन इस माइनस वन को, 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 तो इकलौता वन बच जाएगा और यही हमारा आर एच एस हो जाएगा। ठीक है बच्चों, ये था हमारा थर्टीन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। फोर्टीन देखो क्या है तुम्हारा Solution, एल एच एस जो हमारे पास है वो क्या है, आयोटा का पावर फिफ्टी थ्री प्लस आयोटा का पावर सेवेंटी टू, आयोटा का पावर नाइन्टी थ्री और आयोटा का पावर वन हंड्रेड टू। बस डिवाइड करना है। आयोटा का पावर फिफ्टी थ्री तो यहाँ पर चार एक चार, एक तेरह बचा, चार तिया बारह, एक बचा तो रिमाइंडर आयोटा का पावर वन हो गया। सेवेंटी टू, चार एक चार, तीन दो बत्तीस हुआ है ना, तीन दो बत्तीस, तो आठ चौके बत्तीस है ना, ठीक है, तो पूरा पूरा कट जा रहा है, तो आयोटा का रिमाइंडर जीरो बचा है ना, फोर वन जा फोर, थर्टी टू, एट फोर जा थर्टी टू। उसी तरह यहाँ पर आयोटा का पावर एट टू फोर टू जा एट, थर्टीन बच रहा है, फोर थ्री जा ट्वेल्व, एक बच गया, रिमाइंडर शेषफल बताना है। आयोटा का पावर वन हंड्रेड एंड टू, तो फोर टू जा एट, टू बचा ट्वेंटी टू, फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो दो बच रहा है। आयोटा का पावर वन आयोटा हुआ, ये आ गया वन प्लस आयोटा हुआ, आयोटा स्क्वायर आया माइनस वन, तो प्लस वन माइनस वन कट गया, आयोटा प्लस आयोटा क्या आया टू आयोटा, और ये क्या है हमारा आर एच एस। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, देखो क्या है यहाँ पर, बोल रहे हैं वन से थर्टीन, इसका मतलब क्या हो रहा है, Solution प्रूफ करना है। तो एल एच एस क्या है हमारे पास, समेशन एन का वैल्यू वन से थर्टीन और आयोटा का पावर एन, आयोटा का पावर एन प्लस वन। बहुत सिंपल बात है बेटा, ठीक है। आयोटा का पावर एन एक रख सकते हो यहाँ पर, जब हमको एन का वैल्यू पहले एक रखो तो वन आयोटा का पावर वन और प्लस आयोटा का पावर टू, ऐसा हो रहा है। अब प्लस ना थर्टीन तक रखना है, फिर प्लस करते हैं हम लोग आयोटा का पावर टू और आयोटा का पावर थ्री, ऐसे चलेगा। आयोटा का पावर टू, आयोटा का पावर थ्री, ऐसे कर सकते हैं हम लोग। यहाँ पर आयोटा का पावर टू, आयोटा का पावर थ्री प्लस आयोटा का पावर थ्री, आयोटा का पावर फोर, ऐसे चलेगा। और चलते चलते लास्ट वाला क्या होगा, थर्टीन रखेंगे तो आयोटा का पावर थर्टीन, आयोटा का पावर फोर्टीन। ठीक है बच्चों, तो अभी यहाँ से देखो क्या हुआ, one iota minus one plus iota square one, iota cube minus iota, ठीक है, और आयोटा क्यूब क्या हो रहा है, minus iota, iota four one. तो इसी तरह से सब में तुम देखोगे, सब में क्या हो रहा है कि iota minus one, one minus iota, minus iota plus one, ठीक है। और फिर अगर मान लो फाइव होता है आयोटा का पावर फाइव तो आयोटा हो जाएगा, आयोटा का पावर फाइव हो जाएगा तो क्या होगा, आयोटा होगा। और फिर क्या हो जाएगा हमारा, आयोटा का पावर सिक्स, आयोटा स्क्वायर आएगा तो वो हो जाएगा माइनस वन, वो क्या हो जाएगा माइनस वन। तो क्या दिख रहा है कि इसके बाद ये चला, ये चला, ये चला, iota minus one, one minus iota, iota plus one, फिर आयोटा माइनस वन, इसी तरह से चल रहा है। तो अब हमको यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा, अब ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर क्या अपने को देखने को मिलेगा, इस तरह से कहाँ तक जाना है, थर्टीन तक। और लास्ट वाला क्या मिल रहा है हमारा, लास्ट ऐसे चलते रहेगा, थर्टीन तक जाना है हमको, और लास्ट वाला आयोटा का थर्टीन, तो क्या हो गया, आयोटा का थर्टीन करोगे तो आयोटा बचेगा, फोर थ्री या ट्वेल्व वन आ रहा है, और फोर्टीन करोगे तो आयोटा का टू बच रहा है, मतलब माइनस वन आ रहा है। तो इस तरह से माइनस वन आ रहा है, ठीक है, आयोटा माइनस वन फिर वहीं से चल रहा है। तो सब में देखो क्या हो रहा है, ठीक है, इसमें देखो प्लस आयोटा, अगर इसका प्लस आयोटा इसका माइनस आयोटा निपट गया, इसका माइनस आयोटा इसका प्लस आयोटा निपट गया, सब एक दूसरे को कटाते जा रहा है, ठीक है। और एक से लेके थर्टीन तक पूरा है, एक से लेके थर्टीन तक पूरा है हमारा। और यहाँ से माइनस वन, इसका प्लस वन कट जाएगा, ठीक है, फिर इसका प्लस वन, इसका माइनस वन कट जाएगा, इसी तरह सब कटते चला जाएगा थर्टीन तक। तो थर्टीन तक में क्या हो गया, ट्वेल्व तक का तो कटते चला जाएगा और लास्ट वाला थर्टीन जो होगा ये बच जाएगा, क्योंकि जोड़ा जो बनेगा ना तेरह पेयर हो गया, तेरह घर बना, तो पहला दूसरे को काट रहा है, दूसरा तीसरे को काट रहा है, उसी तरह बारह तक कट जाएगा और लास्ट वाला जो हमारा है वो बच जाएगा। ठीक है बच्चों, लास्ट वाला जो हमारा है वो बच जाएगा, है ना, तो लास्ट वाला बच जाएगा, तो इसका मतलब क्या हो गया हमारा, क्या बचा, आयोटा माइनस वन बचा, और यही हमको प्रूफ करना है, माइनस वन प्लस आयोटा बोल दो या आयोटा माइनस वन बोल दो, तो यहीं सी को हम लोग माइनस वन प्लस आयोटा हो जाएगा और यही क्या है हमारा आर एच एस हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि तेरह था, तेरह में से तो बारह कट जाएगा और एक लास्ट वाला बच जाएगा। ठीक है, इसके पहले जो आएगा वो कट जाएगा, इस तरह से सब कट जाएगा, लास्ट वाला बच जाएगा। चाहो तो आप तेरह तक सब ना नंबर डाल के कर सकते हो, सब आप पूरा लिख लो और उसके बाद देखना सब कट जाएगा और लास्ट वाला एक बच जाएगा। तो हम तो यहाँ पर क्या किए, आ, सारा नहीं लिखे, तीन तक ही लिखे, तीन के तीन तीन तक लिखे, तीन के बाद डायरेक्ट तेरह आ गया, तो आप चार का भी लिख लेना, पाँच का भी लिख लेना, सब लिख लेना, सब कट जाएगा। ठीक है, तो ये था क्वेश्चन नंबर पंद्रह हमारा। तो इस तरह से क्या हुआ हमारा आज जो है ये खत्म हो गया। हम लोगों ने क्या किया, एक्सरसाइज फाइव पे कंप्लीट कर लिया बच्चों। ठीक है, आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।